हेलो एंड नमस्कार, मेरा नाम ऋषभ सिंह है और आप देख रहे हैं current affairs powered by Adda247। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही है और अपडेट है आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट में जो एक देश है केनिया से। रिसेंटली ये हुआ है कि केनिया की जो हाई कोर्ट है उसने एक बहुत इंपॉर्टेंट डील जो Adani Group, ग्रुप के द्वारा हुई थी केनिया की स्टेट ओन्ड कंपनी से, उस डील को suspend कर दिया है। और वो जो डील की वैल्यू थी वो थी आपकी 736 मिलियन डॉलर की। बहुत इंपॉर्टेंट डील थी, लेकिन इस डील को suspend कर दिया है केनिया की हाई कोर्ट ने। और इस सस्पेंशन के पीछे जो कारण बताया है केनिया की हाई कोर्ट ने वो ये बताया है क्योंकि जब ये डील साइन हुई केनिया की स्टेट ओन्ड कंपनी और Adani Group के बीच में, तो उसके बाद ही केनिया की जो लॉ सोसाइटी है उसने इस डील को चैलेंज किया केनिया की हाई कोर्ट में, केनिया के कोर्ट में। और केनिया के हाई कोर्ट ने बोला है कि ये डील तब तक आगे नहीं बढ़ सकती है जब तक ये जो डील को चैलेंज किया गया है इस चैलेंज को पढ़ा ना जाए, इस चैलेंज का बेसिस क्या है इसको समझा ना जाए, तब तक इस डील को suspend ही किया जाएगा। मैं आपसे बात कहूं कि ये जो डील हुई थी ये आपकी, आ, state owned Kenya electrical transmission company और अदानी एनर्जी सॉल्यूशंस के बीच हुई थी। और इस डील का जो ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि केनिया में जो रेगुलर पावर कट्स हो रहे हैं उसे रिजॉल्व किया जाए, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, आ, जब तक पावर कट्स होंगे तो उसका इंपैक्ट आपको इकोनॉमिक ग्रोथ पर भी देखने को मिलेगा। तो, अ, इस डील के दो ऑब्जेक्टिव थे। पहला ऑब्जेक्टिव ये था कि जो रेगुलर पावर कट्स हो रहे हैं उसे रिजॉल्व किया जाए एंड जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसे भी, अ, सपोर्ट किया जाए, उसे भी बूस्ट किया जाए। तो ये दो ऑब्जेक्टिव थे, दो बड़े इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव थे। लेकिन जैसे ये डील साइन हुई तो जो केनिया की लॉ सोसाइटी है उसने इस डील को चैलेंज कर दिया। और, अ, लॉ सोसाइटी ने चैलेंज किस बेसिस पर किया, चैलेंज इस बेसिस पर किया, उनका यह मानना है कि ये जो डील हुई है इसमें कहीं ना कहीं जो ट्रांसपेरेंसी है और जो केनिया की सीक्रेसी है वो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज हुई है और इस वजह से इस डील को suspend करना चाहिए, कैंसिल करना चाहिए, क्योंकि इससे जो है केनिया के इंपॉर्टेंट सीक्रेट डेटास जो हैं वो शायद टेंटेड हो सकते हैं। ठीक है, वो शायद टेंटेड हो सकते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट चीज, अ, अ, केनिया की जो लॉ सोसाइटी उसने ये कहा, उसने ये कहा कि, अ, कब कोई भी देश, अ, केनिया में एक लॉ है, उस लॉ का नाम है आपका, अ, Kenya's public private partnership act. ठीक है, ये एक्ट है जो कि साल 2021 में केनिया में पास हुआ था। इस एक्ट के तहत प्रोसीजर ये है कि कोई भी अगर प्राइवेट डेवलपमेंट, कोई भी प्राइवेट कंपनी है उसे अगर कोई प्रोजेक्ट डेवलप करना है, स्पेशली अगर वो कंपनी बाहर की है, बाहर, बाहरी देश की है, तो उसके लिए एक प्रॉपर पब्लिक पार्टिसिपेशन कराना चाहिए। ठीक है, मीनिंगफुल पब्लिक पार्टिसिपेशन होना चाहिए और पब्लिक क्या चाहती है, पब्लिक की क्या सोच है उस प्राइवेट कंपनी को लेकर, उस प्रोजेक्ट को लेकर, उसके बिहाफ पर, उसके बेसिस पर फिर यह तय किया जाए कि ये प्राइवेट कंपनी जो है ये प्रोजेक्ट डेवलप करेगी कि या ना करेगी। तो पहला जो चैलेंज किया लॉ कमीशन ने, सॉरी लॉ सोसाइटी ने, केन्या की लॉ सोसाइटी ने, वो ये किया कि ट्रांसपेरेंसी और जो सीक्रेसी है वो शायद कॉम्प्रोमाइज हुई है इस डील में। और दूसरी बात ये करी गई है केन्या की लॉ सोसाइटी के द्वारा कि ये जो पब्लिक पार्टिसिपेशन है ना, जो मीनिंगफुल पब्लिक पार्टिसिपेशन है, इसे कंडक्ट नहीं किया गया है। ये आ, केन्या की जो गवर्नमेंट है उस वो इन्वॉल्व है और सिर्फ के, और जो Adani Group है वो इन्वॉल्व है, बाकी इन दोनों में बीच में डील साइन हुई और पब्लिक पार्टिसिपेशन नहीं हुआ। तो ये जो ये दो इंपॉर्टेंट बेसिस है जिसके जिसके वजह से इस डील को चैलेंज किया और इसी वजह से क्योंकि अब इस पर ये डील चैलेंज्ड है, कोर्ट में इसको स्टडी किया जा रहा है, इस वजह से केन्या की हाई कोर्ट ने बोला कि जब तक इस चैलेंज को पूरी तरीके से समझा नहीं जाएगा तब तक डील आगे नहीं बढ़ सकती है। साथ ही साथ ये जो आपकी इलेक्ट्रिकल डील है, ठीक है, ये जो आपकी पावर डील है, ठीक है, एनर्जी सॉल्यूशंस के साथ साथ इसके साथ साथ एक और डील को भी इसी लॉ सोसाइटी ने, इसी लॉ सोसाइटी ने और केन्या की ह्यूमन राइट कमीशन ने दूसरी डील को भी चैलेंज किया है, ठीक है। वो है आपका जो Adani ग्रुप्स की पिच थी कि वो नायरोबी एयरपोर्ट, जो कि केन्या का सबसे इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट है या जो मेन एयरपोर्ट है, इसे रिवैम्प करने की पिच थी। और जब ये डील साइन हुई, ठीक है, तो उसके बाद बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट देखा गया, क्योंकि जो लॉ सोसाइटी है, ठीक है, जो लॉ सोसाइटी है उनका ये मानना है और जो केन्या की ह्यूमन राइट कमीशन उनका ये मानना है कि अगर ये डील होगी, क्योंकि ये जो डील है इस डील में ये है कि लीज पर दे दिया जाएगा, जो नायरोबी एयरपोर्ट है ये लीज पर दे दिया जाएगा Adani Group को, और Adani Group फिर इस एयरपोर्ट को डेवलप करेगा और इसे एक्सपैंड करेगा, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है जो केन्या है ना, केन्या की जो सरकार है उसके पास इतने पैसे नहीं है। केन्या इतनी कोई बहुत डेवलप्ड इकॉनमी नहीं है या कोई बहुत ऐसी राइजिंग इकॉनमी या इमर्जिंग इकॉनमी नहीं है कि केन्या के सरकार के पास इतने रिसोर्सेज हों कि वो इस तरीके के एयरपोर्ट्स को एक्सपैंड कर सके। तो इस सोच के साथ केन्या की जो गवर्नमेंट है उसने डील साइन करी Adani Group के साथ कि भाई ठीक है, ये हमारा ये मेन एयरपोर्ट है, हम आपको इसको लीज पर दे देंगे, आप इसे एक्सपैंड करो, इसे डेवलप करो, so that connectivity transportation improve हो सके और ओवरऑल केन्या को फायदा हो सके। लेकिन जैसी ये डील साइन हुई तो बहुत बड़े लेवल पर प्रोटेस्ट हुए इस डील के अगेंस्ट, Adani Group के अगेंस्ट, इवन इंडिया के अगेंस्ट भी प्रोटेस्ट हुआ। और जो केन्या के स्पेशली जो एविएशन वर्कर्स थे, जो वर्कर्स हैं, उन्होंने वो स्ट्राइक पर चले गए। उन्होंने बोला कि इस डील से जॉब लॉसेस हो सकता है, ठीक है, ये ये जो डील है ये बहुत ज्यादा अनअफोर्डेबल है, ये केन्या के लिए अनअफोर्डेबल है। इससे केन्या के केन्या में जो जॉब है ऑलरेडी बहुत कम जॉब्स हैं और जो जॉब्स हैं वो भी जो है वो खत्म हो सकती हैं और ये वैल्यू फॉर मनी डील नहीं है। तो ये चैलेंज, ये इस बेसिस पर ये जो अभी जो डील अभी suspend हुई है, इसके साथ साथ ये नायरोबी जो एयरपोर्ट की डील है इसे भी चैलेंज किया गया है केन्या की लॉ सोसाइटी और केन्या की ह्यूमन राइट्स कमीशन के बीच। तो अब देखिए इस पे आगे जजमेंट क्या था, अभी सिर्फ suspend किया गया है।
इसे कैंसिल नहीं किया गया है। तो अब जो केन्या की हाई कोर्ट है और जो अथॉरिटीज हैं उनके बीच में डिस्कशन होगा, इवन Adani Group के के साथ भी डिस्कशन होगा और जो भी इश्यूज हैं उन्हें रिजॉल्व करने की कोशिश की जाएगी। और अगर जो इश्यूज लगा, जो इश्यूज बताए गए हैं जैसे ट्रांसपेरेंसी का इशू हो गया है या जो पब्लिक पार्टिसिपेशन नहीं हुआ है, तो उसे फिर सही करने की कोशिश की जाएगी सो that ये जो डील है वो आगे बढ़ सके और केन्या को भी फायदा हो, भारत की कंपनीज को भी फायदा हो और भारत और केन्या के रिलेशंस और ज्यादा डेवलप्ड भी हो सके। अब देखिए एक एंगल और भी बताया जा रहा है, एक एंगल ये बताया जा रहा है कि हो सकता है इसमें चाइना का इन्फ्लुएंस भी हो, क्योंकि देखिए अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की बात करें तो अब जो नेक्स्ट कुछ डेकेड्स आने वाले हैं वहां पर अफ्रीका में पॉपुलेशन बूम होगी। जब पॉपुलेशन बढ़ेगी तो डिमांड बढ़ेगी, जब डिमांड बढ़ेगी तो वहां पर एम्प्लॉयमेंट, प्रोडक्शन, इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज, इन सब की डिमांड होगी। तो भारत और चाइना के बीच में एक रेस लगी हुई है, ठीक है, और ये आज की बात नहीं है, right from the start of twenty first century, जिसमें भारत कुछ पीछे भी रह गया है। चाइना इस चीज को टैप करने में ज्यादा आगे पहले, ज्यादा पहले से स्टार्ट कर दिया। इंडिया ने लास्ट दस सालों पर जो है अपना फोकस अफ्रीकन कॉन्टिनेंट पर किया है, लेकिन दोनों के बीच में एक, एक रेस है कि कौन ज्यादा या जो इंडियन या कौन सी किस देश की कंपनीज जो हैं वो अफ्रीका की बूमिंग मार्केट को, बूमिंग रॉ मटेरियल को, बूमिंग रिसोर्सेस को, मैन पावर को कैप्चर कर सकते हैं। तो एक एंगल ये भी हो सकता है, क्योंकि अगर हम Adani ग्रुप्स की बात करें तो रिसेंटली कुछ सालों से Adani Group का जो इन्फ्लुएंस है वो इंटरनेशनल ट्रेड पर बढ़ रहा है, ठीक है। इजराइल, श्रीलंका, तंजानिया, वियतनाम, ठीक है। Gautam Adani plots a trade coup against China. तो Adani Group का ये विजन है कि उन्हें अपना जो ग्लोबल रीच है, ठीक है, या जो ग्लोबल शेयर है, जो इंटरनेशनल शेयर है, जो इंटरनेशनल शेयर है उसे बढ़ाना है। और अगर अभी की बात करें तो पांच परसेंट जो है वो international operations Adani group handle करता है। ये इंटरनेशनल लेवल पर बात कर रहा हूं, ग्लोबल लेवल पर बात कर रहा हूं। और इसको टारगेट रखा गया है कि साल 2030 तक, यानी कि सिर्फ समझ लीजिए पांच छह सालों में ये पांच से दस परसेंट करना ये टारगेट है, ये टारगेट है Adani Group का। और इसी वजह से जो Adani Group है वो मिडिल ईस्ट की बात कर लें, चाहे हम साउथ ईस्ट एशिया की बात कर लें, हम ईस्ट अफ्रीका की बात कर लें, हम बांग्लादेश की बात कर लें, श्रीलंका की बात कर लें, मालदीव्स, वियतनाम, कैम्बोडिया, इन सब कंट्रीज में, इन सब रीजन्स में जो Adani Group है वो चाह रहा है कि अपना प्रेजेंस जो है या जो मार्केट है उसे टैप किया जाए, जो कि ऑब्वियसली बात है चाइना को पसंद नहीं आएगा। तो एक एंगल ये भी हो सकता है क्योंकि चाइना इन छोटे देशों में जो अथॉरिटीज होती हैं उनको बहुत आसानी से इन्फ्लुएंस कर, इन्फ्लुएंस कर सकता है, जैसे हमने मालदीव्स में देखा, जैसे हमने श्रीलंका में देखा, पाकिस्तान में हमने देखा है, मिडिल ईस्ट में कई ऐसे देश हैं, ठीक है, अफ्रीका में बहुत ऐसे देश हैं। तो एक एंगल ये भी हो सकता है, जियो कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि हो सकता है कि शायद चाइना का इन्फ्लुएंस हो, क्योंकि चाइना नहीं चाहेगा कि इंडिया की कोई कंपनी, ठीक है, इंडिया की कोई कंपनी इतने बड़े लेवल पर इंटरनेशनल ऑपरेशंस में अपना शेयर बढ़ा ले। अगर ऐसा होगा तो फिर वो भारत की डिप्लोमेसी, भारत की सॉफ्ट पावर के लिए भी अच्छा रहेगा, भारत का एक अच्छी इमेज जाएगी और छोटे देशों में, ठीक है, स्पेशली जो ग्लोबल साउथ कंट्रीज हैं, तो ऑब्वियसली बात है ये चीज चाइना को पसंद नहीं आएगी। तो एक एंगल ये भी हो सकता है, ठीक है, कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है, कुछ क्रिटिक्स का मानना है कि एक एंगल ये भी हो सकता है कि चाइना ने शायद अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल किया हो और इस डील को suspend कर दिया गया हो। तो अब लेकिन इस पे कोई क्लैरिटी नहीं है, लेकिन ऐसा हो सकता है क्योंकि कई जगहों पर, कई रीजन्स, कई रीजन्स पर, कई कंट्रीज में क्या हो रहा है कि चाइना की कंपनीज और जो इंडियन ग्रुप्स हैं या जो इंडियन कंपनीज स्पेशली जो Adani Group हैं वो कहीं ना कहीं कंपीट कर रहे हैं सो that वो मार्केट को टैप कर सकें। अब देखिए इन सब पर इंपैक्ट, इसका जो इंपैक्ट है, जो डील का इंपैक्ट है या जो Adani Group के अगेंस्ट जो प्रोटेस्ट हुए हैं, इसका इंपैक्ट भारत पर भी देखने को पड़ेगा। आ, ऐसा हो सकता है कि कुछ डिप्लोमेटिक स्ट्रेन हो इंडिया और केन्या में, इंडिया और केन्या के, इंडिया और केन्या के बीच में। हालांकि वो बहुत बड़े लेवल पर नहीं होगा क्योंकि ऑब्वियसली बात है इंडिया और केन्या के, इंडिया और केन्या के हिस्टोरिकल टाइज रहे हैं, ठीक है। लेकिन हाँ, कुछ फ्यूचर, कुछ फ्यूचर इंडियन इन्वेस्टमेंट पर भी इंपैक्ट पड़ सकता है। और एक चीज, क्योंकि केन्या की जो लॉ सोसाइटी उसने बोला है कि ट्रांसपेरेंसी या जो सीक्रेसी है वो टेंटेड हुई है, तो ये चीजें ध्यान रखनी होंगी इंडियन कंपनीज को कि अगर वो बाहर इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं तो ये चीज ध्यान देनी होगी कि ट्रांसपेरेंसी और सीक्रेसी को बिल्कुल उस, उस देश का जो उस देश का जो भी प्रोविंस, जो आपका प्रोविजंस है या जो लॉ है उसके साथ ही किया जाए, सो that इससे क्या होगा कि जितने भी ओवरसीज वेंचर्स हमारी भारत की कंपनीज टारगेट कर रही हैं वो सक्सेसफुल हो जाएंगी। क्योंकि अगर इस तरीके की रिपोर्ट्स आने लग जाएगी या इस तरीके की खबरें आने लग जाएंगी कि इंडियन कंपनीज जो है वो सीक्रेसी या ट्रांसपेरेंसी को टेंटेड कर रहे हैं, तो it will not be a very good news for Indian companies, for Indian government, ठीक है। क्योंकि फिर हम अफ्रीका में या आपका सेंट्रल एशियन कंट्रीज में और भी साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में वहां पर अगर हम ओवरसीज वेंचर्स की बात करेंगे तो वहां पर ये इशू उठ सकता है। तो इस मुद्दे से इंडियन कंपनीज को अपने इस ट्रांसपेरेंसी इश्यूज को भी रिजॉल्व करना होगा अगर ऐसी चीज हो रही है तो। अगर हम इंडिया केन्या के रिलेशंस की बात करें तो देखिए इनके हिस्टोरिकल टाइज हैं, साथ ही साथ अच्छी इकोनॉमिक पार्टनरशिप है। बात करें तो इंडिया जो है वो one of the largest trading partners है केन्या के लिए, चाहे हम फार्मास्यूटिकल्स की बात कर लें, हम मशीनरी की बात कर लें या फिर हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बात कर लें। भारत ने क्रेडिट लाइंस भी, ठीक है, क्रेडिट लाइंस भी केन्या को ऑफर किए हैं या, या आपका सपोर्ट किया है, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो, हेल्थ हो या फिर एजुकेशन प्रोजेक्ट्स हो। पीपल टू पीपल लिंक भी बहुत ज्यादा आप देखते होंगे। आ, कई सारी भारत की यूनिवर्सिटीज में जो केनियन सिटीजन्स है वो आके यहाँ पे पढ़ते हैं और स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के लिए भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है केन्या, चाहे हम रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स की बात कर लें, हम मैरीटाइम सिक्योरिटी की बात कर लें या फिर हम काउंटर टेररिज्म की बात कर लें, तो इस वजह से इंडिया केन्या के रिलेशंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, बहुत अच्छे हैं और केन्या एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है भारत का अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में। इसी वजह से जो प्रोटेस्ट हुआ था, इस पर जो मेन ऑपोजिशन पार्टी है भारत की, इंडियन नेशनल कांग्रेस, उन्होंने ये कहा था कि आ, हमें ध्यान देना होगा कि जो इंडियन ग्रुप के अगेंस्ट जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं केन्या में, वो कहीं एंटी इंडिया ना हो जाए, ठीक है। अभी वो एंटी कंपनी है या कुछ उनके इश्यूज हैं, कहीं वो एंटी इंडिया ना हो जाए, तो ये चीज भारत को ध्यान रखनी होगी। हालांकि अब ये जो डील है अभी suspend हुई है, लेकिन अभी ऐसा नहीं होगा कि उसे पूरी तरीके से कैंसिल कर दिया गया है। अब जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं वो सामने बैठेंगे और जो भी इश्यूज हैं केनियन अथॉरिटीज के या केनिया केन्या की लॉ कमीशन, केन्या की लॉ सोसाइटी या ह्यूमन राइट्स कमीशन की, उन्हें रिजॉल्व किया जाएगा। एंड होपफुल है कि समय के साथ ये चीजें और रेक्टिफाई हो सकती हैं। तो इसके रिगार्डिंग कोई भी news आएगी तो आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी। I hope आपको ये पूरी अंडरस्टैंडिंग समझ में आई होगी। मैंने आपको इस डील के साथ साथ अफ्रीका में क्या हो रहा है, ग्लोबल साउथ में क्या हो रहा है, वो चीज़ें भी समझाने की कोशिश करी है। तो I hope आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर ऐसा वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम एनालिटिक्स देखते हैं तो उसमें बहुत से लोग वीडियोस देख रहे हैं बट सब्सक्राइब नहीं करें, तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियोस अच्छी लगती हैं तो शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट्स करिए। जितना ज़्यादा आपको लाइक्स कमेंट शेयर करेंगे तो चैनल की रीच बढ़ेगी और वीडियोस की रीच बढ़ेगी एंड ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन्फॉर्म्ड होंगे और अवेयर होंगे। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मुलाकात करेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।